नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak ने अब ट्रेनिंग के नाम पर ईद की छुट्टी को कैंसिल कर दिया है। दरअसल शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak लगातार सुर्खियों में बने रहते हैं। KK Pathak का मुद्दा ऐसा मुद्दा है जो कि सड़क से लेकर सदन तक हमेशा सुर्खियों में छाया रहता है। छुट्टी को ही लेकर के और स्कूल की टाइमिंग को लेकर के लगातार KK Pathak सुर्खियों में बने रहते हैं। अब ऐसे में पहले भी सदन में भी bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी टाइमिंग को लेकर के बड़ा बयान दिया था, उसके बावजूद KK Pathak ने उनकी एक न सुनी और अब bihar में ईद की छुट्टियों को कैंसिल कर दिया गया है और उसके पीछे बहाना दिया गया है टीचर्स की ट्रेनिंग। लगातार टीचरों का को ट्रेनिंग दिया जा रहा है, उनकी प्रशिक्षण दी की जा दी जा रही है। अब ऐसे में प्रशिक्षण की डेट ऐसी निकाली गई है शिक्षा विभाग की तरफ से, जिसके बाद उनकी ईद की छुट्टी कैंसिल कर दी गई है। bihar के स्कूलों में हाल में बहाल शिक्षकों को शिक्षक प्रशिक्षण संस्थानों यानी डाइट में लगातार शिफ्ट में प्रशिक्षण दिया जा रहा है, जिसका मुख्य उद्देश्य गुणवत्तापूर्व शिक्षा से जुड़ा हुआ है। इस बीच विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के निर्देश पर जारी एक पत्र से शिक्षकों में हड़कंप मच गया है। होली के दौरान जिस तरह शिक्षक प्रशिक्षण को लेकर परेशान थे, ठीक उसी तरह परेशानी फिर उत्पन्न हो गई है। तब होली था और अब ईद है, यानी होली की तरह ईद के दौरान भी शिक्षक प्रशिक्षण लेते रहेंगे, यानी ट्रेनिंग लेते रहेंगे। ईद में भी शिक्षकों को विभागीय ट्रेनिंग से मुक्त नहीं किया गया है। गौरतलब है कि होली के दौरान शिक्षकों को प्रशिक्षण में भाग लेने का आदेश दिया गया था। शिक्षक शामिल भी हुए थे। होली के दिन ट्रेनिंग कैसे चली थी, किसी से छुपा हुआ नहीं है। ट्रेनिंग सेंटरों में शिक्षकों के वीडियो वायरल हुए थे, जिसमें रंग और अबीर से सराबोर शिक्षकों को अश्लील गीतों पर डांस करते देखा गया था। होली में ट्रेनिंग वाली बात शिक्षक संघ के नेताओं को नहीं पची थी। इसको लेकर नेताओं ने आपत्ति भी व्यक्त किया था, लेकिन विभाग पर कोई असर नहीं पड़ा था। 11 अप्रैल 2024 को ईद है, यह हर किसी को मालूम है, फिर भी विभाग इसे नजरअंदाज कर ईद के दौरान ही ट्रेनिंग का शेड्यूल बना दिया है। इसके खिलाफ कई शिक्षकों ने आपत्ति भी व्यक्त की है। हालांकि आपत्ति सिर्फ सोशल मीडिया तक ही सीमित है। बताया गया है कि विभाग के स्तर से प्रशिक्षण की अवधि 8 अप्रैल से 13 अप्रैल तक निर्धारित की गई है। इसी अवधि में यानी 11 अप्रैल को ईद है। छह दिवसीय इस प्रशिक्षण में कक्षा 1 से 5 तक के शिक्षक शामिल होंगे। इन शिक्षकों को 7 अप्रैल के शाम तक ट्रेनिंग सेंटरों में योगदान करने का आदेश दिया गया है। प्रशिक्षण के लिए 8 अप्रैल को अपराह्न 5 बजे से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा। प्रशिक्षण के दौरान शिक्षकों को कक्षा संचालन और बच्चों से समन्वय बनाकर रखने के साथ ही बच्चों में कौशल विकास को विकसित करने का गुण सिखाया जाता है। इस प्रशिक्षण में कक्षा 1 से 5 तक के शिक्षक को शामिल होंगे। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद ने डीईओ और डीपीओ स्थापना और डाइट के प्राचार्य को पत्र भेजा है कि उक्त प्रशिक्षण में शामिल सभी शिक्षक फॉर्मल ड्रेस में रहेंगे, यानी पुरुष शिक्षक पैंट शर्ट और टाई में रहेंगे, जबकि शिक्षिका को सलवार कुर्ता अथवा साड़ी में प्रशिक्षण में शामिल होंगी। पीटी और योग स्तर के द्वारा दौरान उजला शर्ट और पैंट निर्धारित किया गया है। देखिए, 11 अप्रैल को ईद है और इसी दौरान 8 अप्रैल से लेकर 13 अप्रैल तक शिक्षा विभाग द्वारा एक शेड्यूल जारी किया गया है और इस शेड्यूल के मुताबिक तमाम bihar के जितने भी शिक्षक हैं, यानी सरकारी शिक्षक हैं, उन्हें अब प्रशिक्षण के लिए जाना होगा, ट्रेनिंग के लिए जाना होगा, जितने भी डाइट सेंटर बना है। दरअसल bihar के लचर शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए में लगे हुए KK Pathak लगातार कुछ ऐसे फरमान जारी कर देते हैं जिसके वजह से उनकी भद पीटती नजर आती है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.